अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब? मैं ज़ुलेखा अरफात, ज़ुलेखास किचन से। आई होप आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्लाह का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआ है, बहुत ही मज़े में हूँ। रमज़ान आ गई है और बरकतों का महीना है, पढ़ते तो हैं ही माशाल्लाह हम, लेकिन उसके साथ साथ खाना भी ज़रूरी है, है ना। और मज़ेदार टेस्टी खाना हो तो मज़ा आ जाता है, और जो लोग खाते हैं उनके दिल से जो दुआ निकलती है वो भी आपको मिलती है। सो चलिए आज मैं क्या कर रही हूँ, दो रेसिपीज़ को एक साथ कंबाइन कर रही हूँ फ्रैंकीज़ की, क्योंकि हमारी फ्रैंकीज़ की सीरीज़ बहुत ही बड़ी है तो एक साथ कंबाइन नहीं कर पा रही हूँ। दो रेसिपीज़ हैं, एक है मलाई chicken frankie जिसे आप रेशमी chicken frankie भी कह सकते हैं, और दूसरी है schezwan chicken frankie. तो चलिए विदाउट टाइम वेस्ट किए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश आज की। चलिए
चलिए आज हम बनाते हैं एक बेहतरीन सी डिश जिसका नाम है स्मोकी मलाई चिकन रैप्स। आप चाहें तो इसे रोल्स भी कह सकते हैं। वैसे आपको तो बहुत ही पसंद आएगी, घर वालों को भी पसंद आएगी, पर बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी क्योंकि ज़्यादा स्पाइस नहीं है। आप चाहें तो बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं इसे। कुछ फ्रैंकीज़ की रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की, आप लोगों के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। ये है दो प्याज चिली हुई, चार हरी मिर्चियाँ हैं, दो टेबलस्पून कोथमीर और ये है पचास ग्राम काजू। ये सारी चीज़ों को डाल दीजिए मिक्सर जार के अंदर और थोड़ा सा पानी डालकर या बिना पानी डालकर भी पीस सकते हैं आप, तो पीस लीजिए। प्याज को मैं आप देख सकते हैं हल्का मोटा मोटा काट कर डाल रही हूँ और प्याज एकदम छोटी भी नहीं थी और एकदम बड़ी भी नहीं थी। ये देखिए अच्छे से एकदम पेस्ट टाइप बना लिया, इसे साइड पर रख दीजिए। यह है आधा किलो चिकन बोनलेस, मैंने थाई पोर्शन लिया है, आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल ली है दो तीन पानी से धो के, इसे मैंने इस तरीके से छोटे छोटे पीस कर दिए हैं घर पर ही। आप चाहें तो बड़े भी कर सकते हैं या आप चाहें तो इससे और ज़्यादा छोटे भी कर सकते हैं। चलिए अब इसमें डाल दीजिए चार टेबलस्पून गाढ़ी दही, चार टेबलस्पून जितनी मलाई, फ्रेश मलाई भी डाल सकते हैं या फिर पैकेट की भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पैकेट की डाल रही हूँ। तीन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वैसे ये घर में बना हुआ अदरक लहसुन है, इसकी रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। आप चाहें तो बाज़ार का भी डाल सकते हैं। एक छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, और ये जो पेस्ट हमने बनाकर रखा था, पीस के रखा था काजू वगैरह का, वो भी सारा डाल दीजिए। जो भी मिक्सर जार के अंदर चिटका हुआ हो वो सारा डाल दीजिएगा, कुछ भी वेस्ट मत कीजिएगा। और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर कर थोड़ी देर के लिए मैरिनेट करने रख दीजिए। आप चाहें तो एक घंटा भी रख सकते हैं, आप चाहें तो तीन चार घंटा भी रख सकते हैं, आप चाहें तो ओवरनाइट भी रख सकते हैं। बेस्ट है ओवरनाइट, तीन चार घंटे के लिए रख रहे हैं तो फ्रिज में रखिए और आधे एक घंटे के लिए रख रहे हैं तो बाहर रख सकते हैं।
चलिए अब हम हरी मायो डिप बना लेते हैं। ये है दो टेबलस्पून जितनी कोथमीर, हरा धनिया जिसे कहते हैं, वो दो हरी मिर्चियाँ हैं और ये है मायोनीज। एक मिक्सर जार लीजिए, छोटा वाला जार लीजिएगा, उसमें धोकर कोथमीर डाल दीजिए और हरी मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ छः टेबलस्पून जितना मायोनीज। आप ये डालकर बिना पानी डाले बहुत अच्छे से पीस लीजिए। ये देखिए मैंने पीसा है, लेकिन एक से दो टेबलस्पून में और एक्स्ट्रा डाल रही हूँ सो दैट और अच्छा पीसा जाए। ये देखिए कितना अच्छा पीस लिया मैंने, इसे आप साइड पर रख देती हूँ। ये बन गई हमारी हरी मायो डिप। एक कढ़ाई के अंदर दो तीन टेबलस्पून जितना तेल डालिए और एक टेबलस्पून जितना मक्खन, बटर डालिए, मस्का। आप चाहें तो मस्का पूरी तरीके से डाल सकते हैं यहाँ पर और तेल को ओमिट कर सकते हैं, लेकिन मैं दोनों डाल रही हूँ। जब पिघल जाए मस्का और तेल तो यहाँ डाल दीजिए डेढ़ टेबलस्पून जितना बारीक कटा हुआ लहसुन और उसे डालकर फ्राई करें तकरीबन एक मिनट तक। जब एक मिनट हो जाए फ्राई करके तो अब डाल दीजिए चिकन जो मैरिनेट करने रखी थी आपने फ्रिज में, वो निकाल कर इसमें डाल दीजिए बहुत अच्छे से। और जो भी लगा हुआ हो बर्तन के अंदर वो सारा डाल दीजिएगा मसाला, और वो डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए और मीडियम आंच पर इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट तक फ्राई करें, बार-बार चलाते जाएं। वन फोर्थ कप पानी ना मैंने ये मिक्सर जार के अंदर डालकर चला लिया है, हिला लिया है। अब मैं चार पाँच मिनट के बाद ना ये डाल देती हूँ पानी। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए, एक दो उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाए तो स्लो कर दीजिए चूल्हे को और ढक कर चिकन को पकने रहने दीजिए तकरीबन बारह से पंद्रह मिनट, या तब तक पकाएं जब तक चिकन पूरी तरीके से गल नहीं जाती। दस मिनट के बाद यहाँ मैंने कोयला जलाने रख दिया है और अब टोटल हो चुकी है तेरह से चौदह मिनट। और खोल कर देख लीजिए चिकन को, चिकन गल चुकी है कि नहीं। यहाँ मेरी तो चिकन प्रॉपरली गल चुकी है तो मैं कर देती हूँ चूल्हा बंद। यहाँ पर अब ग्रेवी के ऊपर स्टील की वाटी रख दीजिए, उसके ऊपर जो गरम करा हुआ लाल कोयला रखा है वो साइड पर वो डाल दीजिए इसके ऊपर, और जल्दी से एक टीस्पून जितना घी, तेल या मक्खन डालकर इसे ढक कर वज़न रख दीजिए इसके ऊपर, साइड पर आठ दस मिनट के लिए रहने दीजिए।
चलिए अब हम रोटी प्रिपेयर कर लेते हैं। मैदे की रैप्स कहिए, रोटी कहिए, तो बड़े से बर्तन के अंदर दो कप मैदे का आटा डालिए, नमक डाल दीजिए थोड़ा सा, और चार से पाँच टेबलस्पून मैं असली घी के डाल रही हूँ, आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं। सबसे पहले ये सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब अच्छा मिक्स हो जाए तो नॉर्मल टेम्परेचर के पानी से गूंद लीजिए ये आटे को। बहुत ज़्यादा पानी मत डालिए, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और इसे बहुत अच्छा सॉफ्ट आटा गूंद लें इस तरीके से। जब अच्छा सॉफ्ट आटा गूंद लें तो थोड़ा सा तेल का हाथ ऊपर लगाकर इसे किचन टॉवल से ढककर पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख दीजिए।
चौदह पंद्रह मिनट के बाद इसके किचन टॉवल को हटा दीजिए और ये जो आटा है इसके पेड़े बना लीजिए। मैं तकरीबन आठ से नौ बना रही हूँ। तो सबसे पहले तवा गरम पे रख दीजिए। यहाँ पर मैंने एक पेड़ा लिया है आटे का और उसे मीडियम साइज़ की रोटी बनाइए, एकदम पतली भी नहीं, एकदम मोटी भी नहीं। जब मीडियम साइज़ की बन जाए तो ये जो गरम तवे पर डाल दीजिए और कुछ सेकंड्स के लिए सीखने दीजिए। आठ दस सेकंड के बाद पलट डालिए। साइड बाय साइड मैं दूसरी रोटी भी बना लेती हूँ। उलट पलट करते जाइए, मीडियम आंच पर रोटी को सेकिए। यहाँ मैं कपड़े की मदद से रोटी को प्रेस करती जाती हूँ सो that अच्छे से सेक सके रोटी को। उलट पलट करते जाएं और ऐसे लाइट गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स आ जाए दोनों ओर से, मतलब हमारी रोटी हो चुकी है, रैप्स हो चुके हैं, तो इसे साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से सारे रोटी कहिए, रैप्स कहिए बना लीजिए। तकरीबन मैं चार बना रही हूँ और चार बाद में बनाऊंगी। तो आप चाहें तो आठ अभी बना लें, या आपने अगर दस का रोटी बनानी है, रैप बनाना है तो आप दस बना लें और एक साथ साइड पर रख दें। कुछ घंटे के बाद जब आप सर्व करें तो ये जो कोयला हमने चिकन की ग्रेवी में रखा था ये निकाल कर फेंक दीजिए कोयले को और एक बार मिक्स कर लीजिए ग्रेवी को, हमारी मलाई चिकन ग्रेवी को। और आप चाहें तो इसे पराठा और रोटी के साथ भी खा सकते हैं। हाँ अच्छा, अगर ठंडी हो गई हो तो इसे थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। चलिए अब हम रोटियां मतलब रैप्स की ओर चलते हैं। ये देखिए मैंने नैपकिन में ढक कर रखा था रोटियों को, कितनी अच्छी सॉफ्ट हैं अभी तक। अच्छा, कुछ घंटे हो चुके हैं तो अब हमें थोड़ी सी गर्म तो करनी ही पड़ेगी रोटियां। तो थोड़ा सा मक्खन लगाएं, गरम तवे के ऊपर डालें, पीछे की साइड पे भी मक्खन लगाएं, उलट पलट करते हुए अच्छा सा सेक लें। जब अच्छी थोड़ी सी गर्म हो जाए तो निकाल कर साइड पर रख दें। इसी तरीके से मक्खन लगा लगा कर दोनों ओर उलट पलट करते हुए सेकते जाएं, क्योंकि रोटियां पकी हुई हैं, सिर्फ सेकना ही है। तो सिर्फ थोड़ा थोड़ा मक्खन लगा के अच्छे से सेक लीजिए सारी रोटियों को। तो चलिए अब हम बना लेते हैं रैप्स को। ये है गर्मा गर्म रोटियां जो भी हमने फ्राई की हैं मक्खन के अंदर। ये है मलाई चिकन थोड़ी सी ग्रेवी के साथ। वो है मैंने एक प्याज को मोटा मोटा लंबा काटा है और ये आधी शिमला मिर्च को मोटा मोटा लंबा काटा है, ये आप देख सकते हैं। और वो रहा डिप जो हमने साइड पर बनाकर रखा है। अब हम इसे असेंबल करते हैं। प्लेट में बटर पेपर रखिए, गर्मा गर्म रोटी रखिए, चिकन की ग्रेवी को इस तरीके से बीच के पूरे पोर्शन में लंबा फैला दें और उसके बराबर में ये जो हमने डिप बनाकर रखा है वो भी इसी तरीके से लंबा फैला दें। उसके ऊपर रख दीजिए मज़ेदार सी थोड़ी सी प्याज और थोड़ी सी शिमला मिर्च और इसे अच्छे से टाइटली रोल कर लें, अच्छे से रैप बना लें इसका और गर्मा गर्म सर्व करें। तो ये बन गई हमारी बढ़िया सी मज़ेदार सी स्मोकी चिकन मलाई रैप्स। हरी मिर्चियाँ और काली मिर्चों का इस्तेमाल अपने स्वाद अनुसार कीजिए। अगर आप बच्चों को देना चाहते हैं तो वो जो हरा डिप के बजाय खूब सारा मायोनीज डाल दीजिए सादा वाला। कुछ रमज़ान की रेसिपीज़ मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, आप लोगों के लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो चलिए आज हम बनाते हैं एक बेहतरीन और डिफरेंट सी फ्रैंकी जिसका नाम है चिकन शेजवान फ्रैंकी। बहुत ही डिलिशियस लगती है खाने में, बेहतरीन टेस्ट है, झटपट भी बन जाती है। वैसे मैंने फ्रैंकीज़ की सीरीज़ शुरू की है मेरे चैनल पर, काफ़ी सारी फ्रैंकीज़ की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं। मैं आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट का लिंक अपडेट कर देती हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बढ़िया सी मज़ेदार चटपटी डिफरेंट स्टाइल की फ्रैंकी, शेज़वान फ्रैंकी। चलिए सबसे पहले हम आटा लगा लेते हैं। यहाँ मैं एक बड़े से बर्तन के अंदर दो कप मैदे का आटा डाल रही हूँ। आप चाहें तो एक कप मैदे का डालें और एक कप गेहूं का डाल सकते हैं या दोनों गेहूं का डाल दीजिए। नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, मिक्स कर लीजिए। और यहाँ मैं तीन चार टेबलस्पून भरकर असली घी के डाल रही हूँ। आप चाहें तो रिफाइंड तेल डाल सकते हैं। और इन्हें भी मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से। जब बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएं तो पानी से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएं और अच्छे से आटा गूंद लीजिए। अच्छा, पानी नॉर्मल टेम्परेचर का है, गर्म और ठंडा ऐसा कुछ भी नहीं है। नॉर्मल टेम्परेचर का पानी थोड़ा-थोड़ा डालिए और बहुत अच्छा आटा लगा लीजिए, सॉफ्ट आटा लगाइएगा। जब आप अच्छा सॉफ्ट आटा लगा लें, गूंद लें, तो एक किचन टॉवल की मदद से इसे ढक दीजिए और 15-20 मिनट के लिए साइड पर रख दीजिए। यहाँ पर मैंने 500 ग्राम चिकन बोनलेस ली है, थाई पोर्शन है, आप चाहें तो ब्रेस्ट पोर्शन भी ले सकते हैं। थाई पोर्शन ज़रा ज़्यादा जूसी बनते हैं। इसे लंबे लंबे स्ट्रिप किए हैं, चर्बी निकाल लिए, दो तीन पानी से धो लिया, नितार कर 10-15 मिनट के लिए साइड पर रख दिया था। अभी एक प्याले के अंदर निकाल लिया मैंने उसे नितार कर और नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार, वन फोर्थ टी स्पून काली मिर्चों का पाउडर, थ्री फोर्थ या एक छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, कम या ज़्यादा अपने स्वाद अनुसार कर सकते हैं। एक छोटे चाय का चम्मच सोया सॉस, आधा छोटे चाय का चम्मच विनेगर, दो छोटे चाय के चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक टेबलस्पून schezwan chutney या शेजवान सॉस और सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और साइड पर रख दीजिए आधे एक घंटे के लिए मैरिनेट करने। तब तक मैं वो जो रोटी है उसका कर लेती हूँ। चलिए 15-20 मिनट हो चुके हैं। एक बार फिर से आटे को आधे मिनट तक गूंद लीजिए और इसके आठ पोर्शंस कर दीजिए। मैं तकरीबन आठ रोटी बना रही हूँ तो आठ पोर्शंस कर रही हूँ। आप दस बनाना चाह रहे हो तो दस करिएगा और कम बनाना चाह रहे हो तो थोड़ी सी छः करिएगा। मैं आठ बना रही हूँ और उसको इस तरीके से अच्छे से रोल करते जाइए और बॉल बना दीजिए और फिर चपटा कर दीजिए। तो ऐसा करके आठों आठ आप प्रिपेयर कर लीजिए। अब ये जो आठ पेड़े साइड पर बना के रखे थे उनमें से एक पेड़ा लीजिए आटे का, आगे पीछे ये लगाइए सूखा आटा और अच्छी सी पतली सी रोटी बेल लीजिए। चारों ओर से पतली होनी चाहिए, बीच में से भी पतली होनी चाहिए। अच्छी पतली रोटी बेल लीजिए।
मैं सारी एक साथ बेल रही हूँ सो दैट एक साथ सेक सकूँ। तो यहाँ तवा रख दिया है चूल्हे पर, फास्ट आंच पर जब अच्छा गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। जब मीडियम आंच कर दें तो एक रोटी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर डाल दीजिए और सेकने दीजिए। कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई कीजिए। जब थोड़े बबल्स आने लगे तो पलट दीजिए और कुछ सेकंड्स के लिए उस साइड पर भी फ्राई करें। कच्ची पक्की फ्राई करें आधे एक मिनट के लिए उलट पलट करते हुए और फिर इसे निकाल लें। तो काइंड ऑफ कच्ची पक्की हो गई ना हमारी ये रोटी। इसी तरीके से आप सारी कच्ची पक्की फ्राई कर लें। सारी रोटियां मैंने सेक ली हैं। इसे मैं अभी कपड़े में लपट कर साइड पर रख देती हूँ सो दैट नरम रहे। कढ़ाई या फ्राई पैन को गरम कीजिए, उसमें हल्का सा तेल डालिए थोड़ा सा। ये जो चिकन साइड पर रखी है मैरिनेट करके वो सारी डाल दीजिए और इसे फास्ट आंच पर तकरीबन चार पाँच मिनट तक बार बार चलाते रहें और उसे फ्राई करें। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक उसका कलर चेंज नहीं हो जाता। जब कलर चेंज हो जाता है तो चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच और ढक कर चिकन को पका लीजिए। तकरीबन बारह से पंद्रह मिनट में तो चिकन पक जाएगी क्योंकि लॉन्ग स्ट्रिप्स हमने किए हैं। चलिए बारह से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। ये देखिए चिकन प्रॉपरली गल चुकी है। मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ बाहर जैसा फील आने के लिए। मिक्स कर लीजिए, फास्ट आंच कर दीजिए और बार बार चलाते रहें चिकन को और पूरी तरीके से जो पानी दिख रहा है ड्राई कर लीजिए। जब पूरी तरीके से पानी ड्राई आउट हो जाए चूल्हा कर दीजिए बंद और इसे एक प्याले में निकाल लीजिए चिकन को और साइड पर रख दीजिए। अब वही पतीली या फ्राई पैन लीजिए, उसमें थोड़ा सा हल्का तेल डालिए, चूल्हा चालू कर दीजिए फास्ट आंच पर और जब अच्छा गर्म हो जाए तेल तो यहाँ आठ दस कली लहसुन की बारीक काट कर डाल दीजिए और उसे फ्राई कीजिए। बार बार चलाते रहें, थोड़ी सी एक मिनट तक फ्राई हो जाए तो यहाँ मैंने प्याज और शिमला मिर्च काट के रखी है। एक से दो प्याज लें, आपको प्याज पसंद है तो दो लीजिए, अगर आपको कम पसंद है तो एक लीजिए। मैंने दो मीडियम साइज़ ली है और उसे मैं लंबा लंबा काटा है मैंने, हल्का मोटा मोटा भी आप देख सकते हैं मैंने काटा है, आप चाहे तो पतला भी काट सकते हैं। वो डालकर फ्राई कीजिए। मुझे ये थोड़ी सी मोटी मोटी आती है तो अच्छी लगती है लंबी लंबी मुंह में। तो चलिए इसे डालकर भी आधा मिनट तक फ्राई कर लीजिए। प्याज को डालने के बाद चूल्हा स्लो कर दीजिए सो दैट अभी हम सॉसेस डाल रहे हैं। तीन टेबलस्पून भरकर शेजवान सॉस, schezwan chutney, मैं schezwan chutney डाल रही हूँ। एक छोटा चाय का चम्मच सोया सॉस, एक छोटा चाय का चम्मच विनेगर, एक टेबलस्पून रेड चिली सॉस और तीन टेबलस्पून टमाटर केचप। ये सारी चीज़ डालकर मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से। चूल्हा अभी भी स्लो पर ही है यहाँ।
हल्का नमक डाल दीजिए और चुटकी भर काली मिर्चों का पाउडर डाल दीजिए। मैं यहाँ वन फोर्थ कप पानी डाल रही हूँ। मिक्स कर लीजिए सो that sauces जले ना हमारे। मुझे शेजवान का फ्लेवर कम आ रहा है चटनी का तो मैं दो टेबलस्पून और डालकर मिक्स कर लेती हूँ। और ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको कम नहीं लग रही है तो मत डालिएगा, आप तीन टेबलस्पून ही डालिएगा। चूल्हा कर दीजिए मीडियम आंच, चख लीजिए आपको कम या ज़्यादा क्या लग रहा है। अगर कम लग रहा है नमक तो नमक डाल दीजिए, बैलेंस कम लग रहा है तो टमाटर सॉस डाल दीजिए, स्पाइस कम लग रहा है तो चटनी डाल दीजिए। थोड़ा सा फूड कलर मैं डाल रही हूँ कलर के लिए, क्योंकि मेरा सोया सॉस डार्क वाला था, वो भी डालकर मिक्स कर लेती हूँ। वन फोर्थ कप पानी मैं फिर से डाल रही हूँ। चूल्हा मीडियम आंच पर ही है, मिक्स कर लीजिए और अच्छा एक उबाल आ जाने दीजिए। जब उबाल आ जाता है अच्छा सा, बहुत अच्छे से उबाल आ जाता है, तो ये चिकन डाल दीजिए सारी और उसे मिक्स कर लीजिए। साइड पर मैंने एक लंबी लंबी बारीक काट कर रखी है शिमला मिर्च, वो भी डाल देती हूँ मैं और मिक्स कर लीजिए। और थोड़ी सी बारीक कटी हुई स्प्रिंग ऑनियंस डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए। चूल्हा मीडियम आंच पर ही है। कॉर्नफ्लावर की स्लरी डाल दीजिए। अब ये एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर को थोड़े पानी में डालकर मैंने घोल बना लिया था। बार बार मिक्स करते जाइए और इसे पकने दीजिए चार पाँच मिनट के लिए। जब अच्छा चार पाँच मिनट में थिक हो जाए और ये कॉर्नफ्लावर पक जाए तो अब आपको ग्रेवी कितनी चाहिए उस हिसाब से चूल्हा बंद कर दीजिए। मुझे इतनी ग्रेवी चाहिए, एकदम ज़्यादा ड्राई नहीं कर रही हूँ, तो मैं चूल्हा कर रही हूँ बंद। अब एक प्याले में तीन चार अंडे डालिए, हल्का सा नमक और काली मिर्च डालिए, मिक्स कर कर फेंट कर साइड पर रख दीजिए। चलिए ये देखिए मेरी जो रोटियां मैंने साइड पर रखी थी, ये देखिए कितनी सॉफ्ट है माशाल्लाह और परफेक्टली कच्ची पक्की टाइप्स बनी हैं। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं अंडे डाल डाल कर। वही तवे को अच्छा गरम कर लीजिए। जब गरम हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। थोड़ा सा असली घी या तेल डालिए और ये कच्ची पक्की रोटी डालकर इसे आधे या एक मिनट तक फ्राई कीजिए। स्पैचुला की मदद से प्रेस करते जाएं, फिर से थोड़ी सी घी या तेल ऊपर लगाएं और पलट दें और पीछे का साइड भी पोर्शन भी इसी तरीके से पका लें स्पैचुला की मदद से प्रेस करते हुए। पीछे का पोर्शन भी आधा एक मिनट हो जाए तो पलट दें और इसके ऊपर जो है हमने साइड पर रखा था एक बड़ा चम्मच अंडे का भरकर डाल दीजिए और कुछ आधे मिनट तक फ्राई करें। जब आधा मिनट हो जाए और हल्का लगे कि पक चुका है अंडा ऊपर का तो पलट दीजिए। थोड़ा सा मक्खन, तेल या बटर लगाएं, उलट पलट करते जाएं और दोनों ओर से रोटी को सेक लें और अंडे को भी सेक लें। और जब दोनों ओर से हल्के स्पॉट्स आने लगे गोल्डन ब्राउन तो ये रोटी जब पक जाए तो इसे निकाल कर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से एक एक करके सारी रोटी पका लीजिए पूरी तरीके से। और थोड़ा सा ये जो हम डाल रहे हैं अंडा वो भी डाल डाल कर सारी पका लीजिए।
अब ये पकी हुई रोटी को एक प्लेट में डालें और गर्मा गर्म चिकन शेजवान की जो ग्रेवी है, चिकन के साथ सारी दालें इस तरीके से बीच में सेंटर में रखें। थोड़ी सी प्याज मोटी मोटी कटी हुई इसके ऊपर डाल दें खोल खोल कर और थोड़ा सा जो स्प्रिंग ऑनियंस है वो ऊपर डाल दें। थोड़ा सा चाट मसाला चाहिए तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो मत डालें। और इसे इस तरीके से रोल कीजिए और गर्मा गर्म सर्व कीजिए हमारी schezwan chicken frankie को। आई होप आपको अच्छी लगी हो दोनों रेसिपीज़ में। कोई भी रेसिपी बनाइएगा तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। आपके कमेंट्स पढ़ने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। आपकी दुआओं में भी ज़रूर याद रखिएगा मुझे। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। और हाँ, बहुत ज़्यादा अच्छी लगे तो आपकी फैमिली और फ्रेंड्स में भी मेरे ये वाले लिंक्स वीडियो के फॉरवर्ड कीजिए। फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ या फिर व्लॉग के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।